आपका स्वागत हिंडिया पबलिक खबर में और मैं हूँ अरजिता मिश्रा पियम मोदी की सरकार के तीसरे अध्याय को शुरू हुए हाल ही में 100 दिन पूरे हो चुके हैं और इसी बीश अब केंद्र सरकार ने अपना वो वादा निभा दिया है जिसका जिक्र करके चुनाओ से पहले पियम मोदी ने केंद्र मिश सरकार बनने के बाद प्रायोरिटी पर रखे जाने की बात गही थी ये फैसला ना सर्फ एतिहासिक माना जा रहा है बलकी इसको लेकर अब सियासी गलियारों के साथ साथ सोशल मीडिया पर भी अलगी बहस शिर्ती दिख रही है क्योंकि ये फैसला लिया गया है लोगतंत्र का पर्व माने जाने वाले चुनाओं को लेकर केंदर सरकार ने आखिरकार वन नेशन वन इलेक्षन को जमीन पर उतारने के लिए औपचारिक रूप से मनजूरी देने के साथ ही संसद में इसके लिए बिल पेश करने का रास्ता साफ कर दिया है वन नेशन वन इलेक्षन को कैबिनेट के ओड से हरी जंडी मिलने के साथ ही देश में विधान सभा और लोग सभा के चुनाओं एक साथ करवाने की रहा आव आसान होती दिख रही है पूर्व राश्रुपती रामनात कोविंद की अध्यक्षता में वनी कमेटी की रिपोर्ट के बाद इस प्रस्ताव को कैबिनेट में मन्जूरी मिल गई है इस कमेटी ने वन नेशन वन इलेक्षन की संभावनाव पर इसी साल 14 मार्च को राश्रुपती द्रौपदी मुर्मू को अपनी रिपोर्ट सौपी थी 18,626 पन्नों की इस रिपोर्ट में जो सुझाओ दिये गए उसके मुताविक पहले कदम के रूप में लोकसभा और राजी विधान सभाओं के चुनाओ के साथ कराय जाने चाहिए समीती ने आगे सिफारिश की कि लोकसभा और राजी विधान सभाओं एक साथ संपन होने के सौ दिन के भीतर स्थानिय निकाय चुनाओ भी हो जाने चाहिए इससे पूरे देश में एक निश्चित समय अवधी में सभी स्तर के चुनाओं संपन कराय जा पाएंगे वर्तमान में राजी विधान सभाओं और लोकसभा के चुनाओं अलग-अलग आयो जित किये जाते हैं यहां गौर करने वाली बात है कि पूर्वर राश्रुपती रामनात कोविंद की अगवाई में बनी इस समिती ने 62 पार्टी से कॉन्टाक्ट किया था इनमें से 32 ने एक देश एक चुनाओं का समर्थन किया था जबके 15 पार्टियां इसके विरोध में थी 15 ऐसे पार्टियां थी जिनोंने कोई जवाब नहीं दिया था जिन से संपर्क किया गया इनमें केंद्र की NDA सरकार में BJP की अलावाद चंदरबावु नाइडू की TDP, नीदी इशकुमार की J.U. और चिराग पासवान की LJPR बड़ी पार्टियां है J.U. और LJPR तो एक देश एक चुनाओ के लिए राजी है जबकि TDP, जारखंड, मुक्ति मोर्जा, इंडियन, यूरियन, मुस्लिम लीग समेथ 15 पार्टियों ने कोई जवाब नहीं दिया था वही कॉंग्रेस, सपा, आम आदमी पार्टी, CPM और बसपा समेथ 15 पार्टियों ने इसका विरोध किया था माना जा रहा है कि अब केंदर सरकार इसे शीत कालीन सत्र में संसद मिलाएगी हाला कि ये संविधान संशोधन वाला बिल है, ऐसे में इसके लिए राजियों की सहमती भी जरूरी है उधर सोशल मेडिया पर भी वन नेशन, वन इलेक्शन को मनजूरी मिलने के बाद मिले जुने रियाक्शन देखने को मिले इसके वर्मा नाम के एक यूजर ने इसे जरूरी कदम ठहराते हुए लिखा कि इससे सरकार और जनता के टैक्स का पैसा और समय बचेगा जो दूसरे विकास कारियों पर खर्च होगा इसके खिलाफ वही होंगे जिनको देश के लिए ना कुछ करना है ना ही कुछ सोचना है वही कुछ लोग वन नेशन, वन इलेक्शन के कॉंसेप्ट को भारत में इंप्राक्टिकल ठहराते हुए नजर आए विशाल जियोती देव अगरवाल लिखते हैं कि जो लोग जम्मू कश्मीर विधान सभा की 90 सीट पर एक चरन में चुनाओ करवा नहीं पारे वो देश के सभी राजियों के नगर निगम विधान सभा और लोग सभा चुनाओ एक साथ कराने का बिल ला रहे हैं इस सरकार ने जिस एक शीतर में हाथ लगाया वो बरबाद हो गई अब लगता है कि चुनाओ की बारी है लेकिन ये एक साथ चुनाओ तो 1960 से आग जारी नहीं रह सके अभी चार राजियों के चुनाओ तो इलेक्शन कमीशन एक साथ करवा नहीं सका बड़ी बाद ये है कि प्रधान मंतरी नरिंद्र मूदी लंबे वक्त से वन नेशन वन इलेक्शन की वकारत करते आए हैं पूरे पांच साल राजनीती नहीं होनी चाहिए इस से चुनाओ का प्रबंधन करने वाले खर्च में कटाउती होगी हाला कि इसको लेकर सर्फ राजनीतिक पार्टियों में ही नहीं बलकि आम जंता में भी दो गुड़ बटे नजर आ रहे हैं एक वो जो इसके पक्ष में है और एक वो जो इसका विरूत करते हैं तो चलिए अब ज़रा पहले ये समझते हैं कि वन नेशन वन इलेक्षन लागो होनी के बाद क्या और कैसे बदलाओ देखने को मिलेंगे आसान शब्दों में कहें तो इसका मतलब है कि एक ही वस्त या एक ही साल में केंद्र और राज्य के प्रतिनिधियों को चुनने के लिए सभी भारतिय लोगसभा और विधानसभा चुनावों में वोटिंग करेंगे यही नहीं वन नेशन वन इलेक्शन के लागो होते ही नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत और ग्राम पंचायतों के चुनावों भी एकट्था होंगे एक देश एक चुनाव का समर्ठन करने वालों का तर्क है कि ये कदम चुनावी प्रक्रिया को सोव्यवस्थित कर सकता है खर्चों को कम कर सकता है और बार-बार चुनावों के कारण होने वाली परिशानियों को कम कर सकता है वहीं आलोचा किसे लेकर कई तरह के सवाल उठाते रहे हैं इसी कड़ी में AIM AIM चीफ असदुदी नुबैसी ने एक्स पोस्ट करके लिखा कि मैंने लगातार One Nation One Election का विरोध किया है क्योंकि ये समस्या की तलाश में एक समाधान है ये संघवाद को नश्ट करता है और लोकतंत्र से समझोता करता है जो कि समविधान के मूल ढाचे का हिस्सा है देश में अब तक चली आ रही चुनावी प्रक्रिया को देखा जाए तो भारत में चुनाव का ऐसा चक्र बना हुआ है जिससे ऐसा लगता है कि देश में चुनाव होते ही रहते हैं आजादी के बाद से देश में कई चुनाव हुए हैं जिससे अकसर संसाधनों और प्रशासनिक मशीनरी पर काफी दबाव पड़ता है लेकिन कहा ये भी जाता है कि वन नेशन वन इलेक्शन की सोच नहीं नहीं है जानकारों का मानना है कि ये प्रक्रिया उतनी ही पुरानी है जितना की हमारा संविधान साल 1950 में गरतंत्र होने के बाद 1951 से लेकर 1967 के बीच हर पांच साल में लोकसभा और सभी राजी विधान सभाओं के चुनाओं एक साथ होते रहे वहीं अमेरिका, फ्रांस, स्वीजन, कनाडा जैसे देशों में भी एक देश एक चुनाओं के मॉडल के वैरियेशन को अपनाया गया है लेकिन भारत जैसे दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में वन नेशन, वन इलेक्शन को लागू करने की कई चुनाओं भी हैं लोकसभा और विधान सभा का कारेकाल पांच वर्शों का होता है लेकिन इसे उससे पहले भी भंग किया जा सकता है ऐसे में सरकार के सामने चुनाओती होगी कि एक देश एक चुनाओं का क्रम कैसे बरकरा रखा जाए एक देश एक चुनाओं पर देश के सभी दलों को एक साथ लाना सबसे बड़ी चुनाओती होगी क्योंकि इस पर सभी पार्टियों के अपने अलग-अलग मत है ऐसा माना जाता है कि एक देश एक चुनाओ से राष्ट्रिय पार्टी को फायदा पहुचेगा लेकिन क्षित्रिय पार्टियों को इसका खामियाजा भुगत ना होगा यानि कि उन्हें नुकसान पहुचेगा फिलाल देश में लोग सभा और विधान सभा चुनाओ अलग-अलग होते हैं जिस वज़ा से EVM और VVPAT की भी लिमिटेड एडिशन हैं लेकिन अगर एक देश एक चुनाओ होते हैं बहराल वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर क्याबिनेट से मन्जूरी मिलना एक एतिहासिक राजनीतिक कदम के तौर पर देखा जा रहा है हाला कि ये मुद्धा बहुत बहस का विशे भी रहा है ऐसे भी तमाम विरोधों के बीच अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि संसक के विंटर सेशन में ये बिल पास हो पाता है या नहीं लेकिन फिलाल इस मुद्धे पर आपका क्या कहना है कमेंच में लिख कर हमें अपनी राज ज़रूर बताए बने रहे इंडिया पबलिक खबर के साथ हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबान आप बिलकुल न भूलें प्राइब करें रहे ज़रूर रहे इंडिया पर लिख करें देग करें